नमस्कार मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आप सभी का जो है हमारे RBS MAHAVIDYALAYA के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे हार्दिक स्वागत है। आप, मैं आशा करता हूँ कि आप सब स्वस्थ होंगे। एक चीज़ मैं छात्रों आपको क्लास शुरुआत करने से पहले बताना चाहूँगा कि जो मैं पढ़ा रहा हूँ, जो कंटेंट्स पढ़ा रहा हूँ मैं, उसको बिल्कुल जो है आप अच्छी पूर्वक जो है उसको अपनी नोट्स में लिखते जाइए, पढ़ते जाइए, और वो आपकी क्लास की परीक्षा को केवल क्वालिफाई करने के लिए नहीं है, वो आपके भविष्य के हिसाब से मैं आपको जो है कि आपको जो आपको कंपटीशन देना है उसके हिसाब से मैं जो है वो पढ़ा रहा हूँ। तो एक एक कंटेंट्स को आप जो है वो गहनतापूर्वक जो है पढ़िए और उसको अपनी नोट्स बनाते जाइए, जो आपको भविष्य में भी विभिन्न जो प्रतियोगी परीक्षाएँ आपको देना है कृषि से, वो उन सब में भी आपको जो है वो अच्छा आपके उपयोगी होगा। यही मैं जो है वो आपसे कहना चाहता था। मेरा ये उद्देश्य नहीं है कि आप केवल परीक्षा को पास करिए, मेरा ये उद्देश्य है कि आप परीक्षा को पास करिए, साथ-साथ जो है आने वाले भविष्य में जो प्रतियोगी परीक्षाएँ हैं एग्रीकल्चरल डिपार्टमेंट से रिलेटेड, वो भी आप जो है उसको भी क्वालिफाई करिए और उसमें भी एक अपना विशेष स्थान बनाइए और एक अपने आप को एक अच्छे प्लेटफॉर्म पर जो है वो स्थापित करिए, जिससे आप जो है हमारे RBS MAHAVIDYALAYA का, RBS MAHAVIDYALAYA के परिवार का और साथ-साथ हमारा भी नाम जो है वो रोशन करें। तो इस, इसको इन सब चीज़ों को लेकर के आपको जो है वो तैयारी करना है कि भविष्य में आपको जो है वो एक अच्छा, एक अच्छे पद पे जो है वो जाना है और अपने जो है पूरे RBS MAHAVIDYALAYA परिवार के नाम को रोशन करना है। तो इसी के साथ जो है आइए मैं नेक्स्ट कड़ी में अपनी क्लास को जो है वो स्टार्ट करता हूँ। तो मेरी क्लास में अभी तक मैं आपको Pest of Rice के बारे में पढ़ा रहा था, तो उसी कड़ी में जो है ना नेक्स्ट जो मेरा पेस्ट है वो है सैनिक कीट यानी Army Worm. Army वार के बारे में जो है आज मैं आपको पढ़ाऊँगा। तो जैसा कि इसका नाम से ही विदित हो रहा है कि ये सैनिक कीट है, Army Worm. तो मन में हमारे ख्यालात आ रहा होगा कि आर्मी इसका नाम क्यों है, हमारी जो है वो सैन्य से क्यों इसका नाम जुड़ा हुआ है। तो इसके बारे में भी आपको जो है मैं बताऊंगा। सबसे पहली चीज़ है कि जिस प्रकार से जो है वो सैनिक जो है वो एक तरीके से पूरा युद्ध में एक आ, अपने जो अपने लड़ाई के जो प्लेटफॉर्म होता है बॉर्डर का, वहाँ पर एक गतिशीलता के साथ जो है वो कार्यशील रहता है और एक स्थान से दूसरे स्थान की ओर जो है मूवमेंट करता रहता है एक समूह में। उसी प्रकार से जो यह कीट है इसका नाम Army Worm है, ये भी अपनी गतिशीलता के साथ जो है वो एक खेत से दूसरे खेत में झुंड के साथ जो है वो मूवमेंट करता रहता है। तो इसीलिए इसका भी नाम जो है वो Army Worm जो है वो पड़ा है, यानी सैनिक कीट पड़ा है, क्योंकि ये सैनिक की तरीके से जिस प्रकार से सीमा पर जो है वो सैनिक गतिशील रूप से आगे की ओर बढ़ता रहता है और युद्ध की लड़ाई लड़ता रहता है, उसी प्रकार से ये खेतों में भी जो है वो पूरी तरह से खेतों पे, धान के खेतों पर ही आक्रमण करता रहता है और उसी के अनुसार जो है वो एक एक पौधे पे आक्रमण करता है, फिर दूसरे पौधे, फिर एक खेत से दूसरे खेत में जो है वो निरंतर जो है वो गतिशील रहता है। इसीलिए इसको हम जो है वो सैनिक कीट के नाम से वो जानते हैं। तो अब इसके बाद जो है इसका साइंटिफिक क्लासिफिकेशन है वो मैं आपको जो है डिटेल से बताना चाहूँगा। तो इसका जो साइंटिफिक क्लासिफिकेशन है आप मेरे स्क्रीन पर जो है वो देख पा रहे होंगे कि इसका जो किंगडम है वो वो क्या है, एनिमेलिया। किंगडम क्या है, एनिमेलिया। इसका जो फाइलम है वो है आर्थ्रोपोडा। जो क्लास है इसका वो है इंसेक्टा, और जो ऑर्डर है इसका वो है लेपिडोप्टेरा, और फैमिली है इसकी जो है वो नक्टिडिटी। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स जो है आपको जो है बिल्कुल याद होने चाहिए, आपके दिमाग में पूरी तरह से एकदम स्थापित होना चाहिए कि ये इसको जो है वो ये होता है। और इसका जो साइंटिफिक नेम होता है वो होता है मिथ में मिथमाइन सेपरेटा हॉवर्थ। ठीक है ना, ये इटालियन में लिखा हुआ है। हमेशा कोई वैज्ञानिक नाम जो है वो इटालियन वर्ड में लिखा जाता है, जो आईसीयूएन के अनुसार वो है जो निर्धारित किया गया है। तो मिथ मिथमाइन सेपराटा हॉवर्थ, ये इसका जो है वो साइंटिफिक नेम होता है। तो देखिए इसके साथ में जो है एक चित्र भी बना हुआ है, ये जो है Army Worm का जो है एडल्ट का फिगर है। इसमें देखेंगे आप जो है ये जो है जो ऊपर का भाग है इसका जो है वो इसको क्या बोलते हैं, एंटीना। इसके जो ऊपर भाग है इसको एंटीना बोलते हैं। ये इसके जो है विंग्स हैं, ये जो है इसके जो है वो विंग्स हैं, ये भी विंग्स हैं, ये भी विंग्स हैं, ये भी विंग्स हैं। तो इसमें थ्री पेयर ऑफ विंग्स पाए जाते हैं एंड टू पेयर ऑफ जो है वो लेग पाए जाते हैं। ये जो देख रहे हैं इसकी कंपाउंड आई है, कंपाउंड आई है। और ये जो देख रहे हैं ये पार्ट जो है वो सेगमेंटेड होता है, अलग अलग सेगमेंट जो है वो डिवाइड होता है। इसको बोलते हैं हम थोरैक्स। क्या बोलते हैं, थोरैक्स, या हिंदी में इसको हम जो है वो वक्ष भी कहते हैं। तो ये इसका जो है वो बॉडी का जो है वो क्लासिफिकेशन जो है वो है। तो एडल्ट इसके जो है वो हल्का जो है डार्क भूरे कलर के होते हैं। जो ये आगे के विंग्स होते हैं ये डार्क होते हैं और पीछे के विंग्स जो होते हैं वो हल्का पारदर्शी होते हैं, झिल्ली नुमा। तो ये इनके एडल्ट्स का जो है वो फिगर है। इस प्रकार से जो हम इसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं Army Worm को। अब जो है नेक्स्ट जो है इसके पोषक पौधे तो होस्ट प्लांट हैं। होस्ट प्लांट का मतलब होता है कि जिस पे ये, जिस पौधे पे ये अपना भोजन बनाते हैं, यानी जिस पे अपना जीवन निर्वाह करते हैं, उसी को हम क्या कहते हैं, पोषक पौधे। एक प्रकार से जैसे जिससे हम पोषण प्राप्त करते हैं, पोषक से ही क्या मिलता है इंसेक्ट को, पोषण मिलता है। तो इनके जो पोषक पौधे हैं वो है धान, गेहूं, गन्ना, ज्वार, बाजरा आदि। तो मोस्टली ये जो है वो खरीफ क्रॉप का इंसेक्ट है। तो जो खरीफ क्रॉप वाली फसलें हैं, खरीफ सीजन की जो फसलें हैं, उसमें मुख्य रूप से ये प्रभावकारी होता है। तो खरीफ क्रॉप की हैं धान, गेहूं, गन्ना, ज्वार, बाजरा। तो ये मेजर जो है क्रॉप्स हैं जिसमें इसका जो है वो इफेक्ट ज़्यादा होता है। इसके बाद होता है डिस्ट्रीब्यूशन यानी वितरण, ये कहाँ पर जो है वो पाया जाता है। तो ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन ये कहाँ कहाँ होता है कि यह धान उगाने वाले प्रमुख राज्यों जैसे उत्तर प्रदेश, पंजाब, पश्चिम बंगाल, बिहार आदि राज्यों में मुख्य रूप से जो है वह पाया जाता है। तो इन सब अनाजों की खेती जहाँ पर होती है वहाँ पर ये मुख्य रूप से जो है वो पाया जाता है। तो ये इसके जो है वो मेजर स्टेट्स हैं जहाँ पर ये मुख्य रूप से पाया जाता है। इसके अलावा भी कई कंट्रियाँ हैं जहाँ पर इसका जो है वो ये मुख्य रूप से पाया जाता है, जैसे अमेरिका हो गया, पाकिस्तान हो गया, अफगानिस्तान हो गया, ऑस्ट्रेलिया हो गया, कनाडा हो गया, वहाँ पर भी उन देशों में भी जो है ये मुख्य रूप से पाया जाने वाला जो है वो कीट होता है। तो इसके अलावा जो है अब आएगा इसका आर्थिक महत्व एवं क्षति। इसका मतलब होता है इकोनॉमिकल डैमेज क्या होता है इसका, हुँ? यानी इसका जो होता है इसका <clears throat> डैमेज इकोनॉमी क्या है, डैमेज इकोनॉमी क्या है, मतलब किस प्रकार से ये जो है आर्थिक जो है वो रूप से फसल को नुकसान पहुंचाता है। तो देखते हैं इस कीट की सूड़ी, सूड़ी क्या बोलते हैं, लार्वा। सूड़ी को क्या बोलते हैं, लार्वा, लार्वा, ठीक है। तो जो इनकी दूसरी अवस्था होती है उसको कहते हैं सूड़ी अवस्था, उसको इंग्लिश में क्या कहते हैं, लार्वा। तो सबसे ज़्यादा जो है इस कीट की जो सूड़ी होती है वह हानि पहुंचाती है। कभी-कभी कंपटीशन पूछा जाता है कि Army Worm की जो सबसे क्षतिग्रस्त अवस्था, जो क्षतिकारक अवस्था होती है, मोस्ट डैमेजिंग स्टेज क्या होती है, तो हम टिक करेंगे कि वो होती है लार्वल स्टेज यानी सूड़ी अवस्था, ठीक है। इसके बाद होता है यह प्रारंभ में धान की पत्तियों एवं तने को काट कर हानि पहुंचाती है। तो इसके जो माउथ पार्ट होते हैं वो किस प्रकार के होते हैं, biting and chewing type, biting and chewing type के।
चेविंग टाइप के, ठीक है। तो माउथ पार्ट जो होते हैं इसके किस प्रकार के होते हैं, बाइटिंग एंड चेविंग टाइप के। तो सबसे पहले क्या होता है कि जो धान की <clears throat> जो इसकी जो लार्वी होती है यानी सूढ़ी होती है, वो धान की जो है पत्तियों एवं तने को काट करके, पहले जो है जब धान की जो कोमल पत्तियां होती हैं बूटिंग स्टेज में, तो उसकी धान की पत्तियों को प्रभावित करती है। उसके बाद जो उससे सख्त तने होते हैं उसको भी ये काट करके जो है उसका नुकसान पहुंचाती है। उसके पश्चात जो है ये भूमि के ऊपर पौधों की पत्तियों को खाती है तथा उसमें केवल मोटी सिराएं यानी वेंस जो है वो बचती हैं, ठीक है ना। तो ये सबसे पहले क्या करती है, ये जो है वो सबसे पहले जो है जो पौधे की ज़मीन से लगी हुई जो पत्तियां होती हैं, ठीक है ना, जैसे मान लीजिए ये हो गया ज़मीन और इससे ये इसमें जो है वो लगी हुई जो पत्तियां होती हैं ये इस प्रकार से, तो जो ज़मीन से लगी हुई पत्तियां होती हैं ये जैसे नीचे वाली है, तो इन प्रकार की पत्तियों को सबसे पहले जो है वो काटता है, ठीक है ना। तो ये आपको ध्यान रखना है कि ये जो है जो इसकी लार्वी होती है वो सबसे पहले जो ज़मीन से लगी हुई पत्तियां होती हैं उसको नुकसान पहुंचाती है। फिर उसके बाद जो है फिर ऊपर, फिर ऊपर, फिर जो मेन जो इसके स्टेम्स होते हैं उसको भी धीरे धीरे ये नुकसान पहुंचाना जो है वो शुरू कर देती है। तो इस प्रकार से जो है इसका डैमेजिंग जो है वो नेचर होता है। देखिए एक फ़ोटो है जिसके माध्यम से मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि किस प्रकार ये जो है फसल को डैमेज की रही। आप देख सकते हैं कि मोस्ट डैमेजिंग है किस प्रकार से है। तो ये देखिए आप जो है इसमें दिख रहा होगा, आप जो है ये फ़ोटो आप देखिए, इसमें जो है किस प्रकार से फसल को प्रभावित की है। पहले जो है देखिए इसमें इस प्रकार से प्रभावित की है कि इसकी केवल सिराएं ही दिख रही हैं, पौधों केवल जो है वो वेन्स ही दिखाई दे रही, मोटी मोटी जो सिराएं हैं वही केवल इसमें दिख रही हैं, बाकी जो है वो, वो इसमें नहीं दिख रहा है। देखिए जैसे ये देखिए मोटी मोटी जो सिराएं हैं केवल वही पौधे में दिख रही हैं, बाकी पत्तियों को जो है ये काट करके पूरी तरह से नुकसान पहुंचा दिया है। इसमें पत्तियां नहीं दिख रही हैं, केवल जो मोटे मोटी सिराएं हैं वही धान की खेत में बच रहे हैं। तो ये किसका फील्ड है, धान का है, जिसमें जो है देख सकते हैं कि केवल सिराएं ही दिख रही हैं, इसमें पत्तियां जो है वो नहीं दिख रही हैं। तो ये जो है आपका डैमेज का फोटो है, इससे आप जो है इसको समझ सकते हैं। अब अगले में टॉपिक में क्या है, इनकी सूंडियाँ जो है लार्वी जो होती हैं वो रात्रि के समय फसल को नुकसान पहुंचाती हैं। तो ये भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है कि जो Army Worm की जो लार्वल होती हैं, जो सूढ़ियाँ होती हैं, वो केवल रात में, ज़्यादातर रात में नुकसान पहुंचाती हैं, दिन में ये नहीं खाती हैं या सुस्त रहती हैं। और जैसे जो है वो रात्रि होती है ये अपना प्रभाव जो है वो दिखाना शुरू कर देते हैं, यानी झुंड में फसलों में अटैक करके उसको पत्तियों को खाना शुरू कर देते हैं। तो ये ज़्यादातर कब होती हैं, ये <clears throat> night यानी रात्रि में नुकसान पहुंचाती हैं।
कब करती हैं? नाइट में। ये जो है कीट एक खेत की फसल को नष्ट करने के पश्चात ये झुंड में दूसरे खेत पर आक्रमण करता है और इसीलिए इसे क्या कहते हैं? Army Worm जो है वो कहते हैं। इसीलिए क्या कहते हैं? Army Worm या सैनिक कीट जो है वो कहते हैं। जैसा कि आपको मैंने पहले ही बताया है कि ये पहले एक खेत को नुकसान पहुंचाते हैं और जब उसमें नुकसान ये पहुंचा लेते हैं तो फिर ये मोमेंट करके दूसरे खेत में जो है वो नुकसान पहुंचाना शुरू कर देते हैं। तो ये एक झुंड में नुकसान पहुंचाते हैं, इसलिए फसलों को ज़्यादा हानि जो है वो होती है और इसीलिए इनको जो है हम सैनिक कीट यानी Army Worm के नाम से जो है वो जानते हैं। ठीक है, तो ये कॉन्सेप्ट आप जो है बिल्कुल अच्छी तरह के समझ लेंगे। इसमें जो सूंडियाँ लार्वा खाती कम हैं परंतु क्षति कई गुना अधिक पहुंचाती हैं। ठीक है ना, यानी जो लार्वी होती हैं वो फसल को नुकसान तो मतलब खाती कम है लेकिन काट के दे, पत्तियों को काट देती हैं, पत्तियों को ऐसे जो है काट करके गिरा देती हैं, तो उस प्रकार से ज़्यादा नुकसान पहुंचाती हैं। तो अगर पत्तियों को काट देंगी तो पत्तियों की जो है वो ग्रोथ रुक जाएगी और पत्तियों से ही पौधे जो है वो भोजन बनाते हैं, तो वो क्रिया जो है भोजन बनाने की क्रिया जो पौधों में होती है वो पूर्ण रूप से जो है रुक जाती है, जिससे पौधों की, पौधों का वृद्धि एवं विकास प्रभावित होता है और उत्पादन जो है बिल्कुल घट जाता है। जैसे मैं धान में थोड़ा सा एक सेंसिटिव बताऊंगा। जैसे मान लीजिए ये धान का पौधा है, ये धान का जो है वो धान का ये जो है आपका पौधा है, तो इसमें जो है आप देखिए कभी एक एकदम सीधे एक लीफ होती है, ऐसे ऐसे जो सीधी एकदम पत्तियां होती है, ये साइड में है, ये साइड में है, एक एकदम सीधी प-, ना, जो है वो 90 डिग्री की जो है लगभग कोण बनाते हुए एकदम सीधी जो पत्ती होती है उसे क्या बोलते हैं? उसको कहते हैं फ्लैग लीफ। फ्लैग लीफ क्या कहते हैं? फ्लैग लीफ। हाँ, जो एकदम सीधे जो 90 डिग्री का कोण बनाते हुए पौधे के एकदम सीधी होती हैं उस पत्ती को क्या कहते हैं? फ्लैग लीफ। और सबसे ज़्यादा जो है वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया जो है वो यही पत्ती जो है वो करती है। जो फोटोसिंथेसिस होता है तो सबसे ज़्यादा जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया है वो कौन सी क्रिया पत्ती करती है? फ्लैग लीफ। तो ये जो है इंसेक्ट क्या करता है, पहले जो ज़मीन से सटी हुई पत्तियां होती हैं उसको नुकसान पहुंचाते हुए जो है वो तने को प्रभावित करता है और उसके पास जो ये फ्लैग लीफ होती है उसको भी जो है वो इफेक्ट करने लगता है।
उसको भी जब ये प्रभाव पहुंचाने लगता है तब जो है फसल की वृद्धि पूरी तरह से जो है वो रुक जाती है। तो फ्लैग लीफ जो सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण कर रही है, अगर उसको ये काट करके नष्ट कर देते हैं तो पूर्ण रूप से पौधे का विकास जो है वो रुक जाता है और पौधा बिल्कुल जो है वो एकदम छोटा रह जाता है, उसमें बालियां सही से नहीं निकलती, बालियां निकलती हैं तो उसमें तमाम प्रकार के विकार होते हैं। तो इस प्रकार से जो है पौधा पूर्ण रूप से विकसित नहीं हो पाता है और फसल पूर्ण रूप से जो है वो डैमेज हो जाती है। तो इस प्रकार से इसका अत्यधिक प्रकोप होने पर 80% तक की हानि होती है। तब देखिए कितना सीरियस पेस्ट है, मतलब इस प्रकार की अगर इसका अधिक प्रकोप हो गया तो उसमें फसल में लगभग 80% तक जो है वो नुकसान हो जाता है। इसके बाद है इस कीट का जो आर्थिक, सॉरी ये आर्थिक है, आप लोग सही कर लीजिएगा, आर्थिक क्षति स्तर जो है E I L, economic injury level, इसको क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक, इकोनॉमिक इंजरी लेवल। तो ये जो ई I L level होता है, इकोनॉमिक इंजरी लेवल होता है, ये वह अवस्था होती है जब फसल को पूर्ण रूप से हानि हो जाती है, ठीक है ना। एक होता है E T L, economic threshold level, ठीक है, जिसमें जो है क्या होता है कि जो <clears throat> फसल है वो आ, वो जो है आर्थिक नुकसान स्तर तक पहुंचने वाली है, मतलब पहुंची नहीं है, लेकिन ये जो लेवल होता है उसमें फसल का आर्थिक नुकसान जो है वो हो चुका होता है, यानी फसल जो है वो डैमेजिंग स्टेज में होती है, कहीं ना कहीं से किसान को आर्थिक रूप से वो प्रभावित कर रहा है, तो वो अवस्था होती है ई I L. तो ई I L जो होती है, अगर दस सूड़ियाँ, दस सूड़ियाँ या लार्वा प्रति पौधा होता है, यानी जो Army Worm का जो है वो आर्थिक क्षति स्तर होता है, ई I L जो होता है वो होता है दस सूड़ी एक पौधे में। अगर दस सूड़ी एक पौधे में है तो समझिए कि अब जो है उस फसल का आर्थिक स्तर जो है वो, आर्थिक क्षति स्तर जो है वो चल रहा है। तो इसलिए इस स्तर में जो है वो मोस्ट कम, मोस्ट जो है वो कंट्रोल करने का जो है वो होता है कि इस समय जो है अगर नियंत्रित सही से नहीं किए तब समझिए कि बिल्कुल जो है हमारा नुकसान जो है वो हो जाएगा और उसको हम स्थिति जो है वो नियंत्रण के बाहर होगी। तो ये जो है सब पौधों में हर एक फसल में ये ई I L level जो है वो अलग होता है, ठीक है। तो इसके बाद है जीवन इतिहास, यानी इनका लाइफ साइकिल। लाइफ साइकिल क्या होता है, यानी जीवन चक्र भी इसको कहते हैं। तो इसके जीवन चक्र में चार अवस्थाएं होती हैं, जिसको कहते हैं अंडा, सूड़ी, कृमिकोश तथा प्रौढ़। इसमें साइड में लिखा हुआ है एग, लार्वा और प्यूपा एंड एडल्ट, यानी इनके जो है लाइफ साइकिल में कितनी अवस्थाएं होती हैं, चार अवस्थाएं, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट। तो इसमें किस प्रकार का जो है वो लाइफ साइकिल होती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस।
कंप्लीट लाइफ साइकिल भी इसको हम कह सकते हैं, कंप्लीट लाइफ साइकिल, ठीक है ना। इसको हम क्या बोलते हैं? कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस, ठीक है ना। कंप्लीट लाइफ साइकिल यानी पूर्ण जीवन चक्र या, या जो है कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस भी हम इसको जो है वो कह सकते हैं। तो जो Army Worm होता है उसमें किस प्रकार का जीवन चक्र होता है? कंप्लीट लाइफ साइकिल होती है, कंप्लीट मेटामॉर्फोसिस होता है, जिसमें एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट यानी पूर्ण अवस्थाएं जिसमें होती हैं, एग, लार्वा, प्यूपा और एडल्ट, उसको हम क्या कहते हैं? पूर्ण जीवन चक्र या कंप्लीट लाइफ साइकिल के नाम से जानते हैं। और जिसमें तीन ही अवस्थाएं केवल होती हैं, एग, निम्फ और एडल्ट, उसे हम बोलते हैं इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल, ठीक है। तो इस पॉइंट को भी आप लोग जो है याद रखिएगा। अगला है, इसमें पहली अवस्था जो होती है वो एग होती है, अंडे। तो अं-, इसमें मादा पीले, सफ़ेद या हरे रंग के अंडे पत्तियों के मोड़ पर आवरण या तने पर देती है, ठीक है। कहाँ देती है? लीफ ब्लेड पे। एग लेइंग जो कहाँ करती है, इसकी मादा जो एग लेइंग करती है वो पर करती है आपका जो है वो लीफ ब्लेड पे। जो मादा एग लेइंग इसी करती है, कहाँ करती है? इसके पर्ण आवरण या लीफ ब्लेड पे जो है वो एग लेइंग करती है। <clears throat> इसके बाद मादा जो है पाँच से सात दिन तक अंडे देती है और मादा अपने पूरे जीवन काल में कितने अंडे देती है? चार सौ पचास अंडे जो है वो देती है। <clears throat> तो ये हो गया इसका एग का, ठीक है। तो एग का जो कलर होता है वो पीले एवं सफ़ेद का और हरे रंग का होता है। और ये जो एग लेइंग करती है फीमेल, वो कहाँ करती है? पत्तियों के पर्ण आवरण पे, जो पत्तियाँ होती हैं उसके ऊपर, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं लीफ ब्लेड, उस पे करती हैं। और मादा जो है वो अंडे कितने दिन देती है? पाँच से सात दिन तक अंडे देती रहती है। और मादा अपने पूर्ण, पूर्ण जीवन काल में लगभग साढ़े चार सौ अंडे जो है वो देती है। इसके बाद होता है लार्वल अवस्था या सूढ़ी अवस्था, इसको हम लार्वल स्टेज भी बोलते हैं। पूर्ण विकसित सूढ़ी चालीस से पचास एम एम लंबी तथा छः से सात एम एम चौड़ी होती है। तो ये जो है कितने इसकी जो विकसित इसकी लंबाई कितनी होती है? चालीस से पचास एम एम तथा एम एम जो है छः से सात एम एम जो है वो चौड़ी होती है। ये फिगर आप देख सकते हैं, ये देखिए एग दिख रहा है ना, ये क्या है? एग्स।
ये आपके एग मास है, इसको क्या बोलेंगे? एग मास, यानी जो अंडों का समूह होता है उसको हम क्या बोलते हैं? एग मास। तो ये देखिए इसके सफ़ेद कलर के जो है वो देखिए अंडे जो है वो दिख रहे हैं। तो ये पूरा जो है क्या है? एग मास है। ये दूसरा क्या है वीडियो देखिए, ये आपकी लार्वी है। देखिए ये फसल के लीफ ब्लेड के साइड में आपको दिख रही है। ये देखिए ये क्या होती है? लार्वल अवस्था, लार्वल स्टेज। ये आपकी लार्वी है जो पूर्ण विकसित है, ठीक है ना। तो लार्वी में लगभग कितने होते हैं? तीन से चार जो इंस्टार होते हैं, तब कीट जो है वो लार्वल अवस्था में प्रवेश कर जाता है। अगला भाग देखिए हल्का भूरे ब्राउन ब्राउन या रेड कलर का है और ये इसका जो है शरीर में जो है जो वो धारियाँ पाई जाती हैं और ये जो है हल्का आपका जो है वो ब्लैक ब्राउन कलर की है। तो इस प्रकार से इनका लार्वल का स्ट्रक्चर जो है वो होता है। इसके बाद है इसके शरीर पर लंबी धारियाँ होती हैं और सिर लाल रंग का होता है। मैंने अभी बताया था ना आपको कि इसका सिर कैसा होता है, वो लाल रंग का होता है और इस पे जो है वो लंबी धारियाँ जो है वो पाई जाती हैं। देख रहे हैं इसका सिर जो है वो लाल कलर का है, देख लीजिए, मैं इसको मिटा देता हूँ। सिर जो है वो लाल कलर का है, सिर जो है जो लाल कलर का है, रेड। और इसके शरीर में जो है वो धारियाँ देखिए आपको दिख रही हैं, ये जो है तो लंबी लंबी जो है वो धारियाँ पाई जाती हैं। तो ये मैं आपको बताया था, तो वैसा फिर से आपको दिखा दे रहा हूँ। अब इसमें जो है सूंडी जो है वो पंद्रह से इक्कीस दिन में छः बार त्वचा निर्मोचन करती है। यानी जो इनका मॉल्टिंग करने का होता है, कितनी बार मॉल्टिंग करती है? करीब छः बार जो है अपने पूरा जो है वो लाइफ साइकिल में मॉल्टिंग करती है। उसके बाद है इनका कृमिकोष या प्यूपा। प्यूपा जो है वो तीसरी अवस्था होती है। प्यूपा को हम एक प्रकार से सुसुप्तावस्था भी कहते हैं, जिसमें कीट कोई मोमेंट नहीं करता है, केवल उसकी डेवलपमेंट होती है, उसकी बॉडी की जो है होती है ग्रोथ से ज़्यादा वो है वो डेवलपमेंट होती है। तो इसमें क्या होता है कि पूर्ण विकसित सूंडी जो है ज़मीन में जा कर के एक खोल बनाती है और उस पर जो है वो अपने आप को एक प्रकार के, अच्छा प्यूपा होता क्या है? प्यूपा एक सुसुप्तावस्था होती है जिसमें कीट अपने शरीर से एक प्रकार का प्रोटीन सेक्रीट करता है और एक खोल का निर्माण करता है। फिर उसी खोल में अपने शरीर को, उसी खोल से अपने शरीर को पूरी तरह से ढक लेता है और ढकने के उपरांत जो है पूर्ण रूप से सुसुप्तावस्था में पड़ा रहता है और उसी में उसके बॉडी का जो है वो डेवलपमेंट होता है। जैसे एंटीनी का डेवलपमेंट हो गया, आपके विंग्स का डेवलपमेंट हो गया, बाकी बॉडी स्ट्रक्चर उसके जो है पूर्ण रूप से डेवलप होते हैं, कई सेगमेंट उसके डेवलप होते हैं। तो ये कौन जो है वो एक प्रकार से उसके डेवलपमेंट की स्टेज जो है वो कही जाएगी। तो पूर्ण विकसित जब सूड़ी हो जाती है लगभग सिक्स स्टार की, तो वो जो है प्यूपेशन में कन्वर्ट हो जाती है। प्यूपेशन कहाँ होता है? पत्तियों के नीचे, जहाँ पर जो है वो तमाम प्रकार के खरपतवार के नीचे, पत्तियों के नीचे ये जो है वो ज़मीन के संपर्क में अपना प्यूपेशन जो है वो करते हैं। तो ये प्यूपा प्रायः जो है वो पंद्रह से उन्नीस एम एम जो है लंबाई होती है। इनकी लंबाई कितनी होती है? पंद्रह से एम पंद्रह से उन्नीस एम एम तथा पाँच से छः एम एम जो है ये चौड़े होते हैं। कोशावस्था गर्मियों में नौ से तेरह दिन की होती है तथा जाड़ों में जो है वो छत्तीस से अड़तालीस दिनों की होती है, ठीक है ना। तो इनकी जो प्रिपरेशन स्टेज होती है वो नौ से तेरह दिन की होती है तथा जाड़ों में जो होती है छत्तीस से अड़तालीस दिन। अच्छा, गर्मियों में क्यों कम होती है? देखिए नौ से तेरह दिन ही हो रही है और जाड़ों में छत्तीस से अड़तालीस दिन की हो रही है। ये किसका प्रभाव है? ये इनके ऊपर तापमान का प्रभाव पड़ता है कि गर्मियों में जब तापमान बहुत ज़्यादा होता है तो इनकी जो है जो बॉडी की एक्टिविटीज़ हैं, जो तमाम प्रकार की मेटामॉर्फिस एक्टिविटीज़ हैं, वो बढ़ जाती हैं। क्योंकि तापमान अधिक होता है तो इनके जो तमाम प्रकार के <clears throat> जो हार्मोनल इनके अंदर बॉडी में जो परिवर्तन होते हैं वो तीव्र से होने लगते हैं। और ठंडियों के दिनों में जब तापमान जो है वो कम होता है तो इनको हार्मोनल जो एक्टिविटी होती है वो स्लो होती है, ये धीरे धीरे जो है वो ग्रोथ करते हैं। तो इस प्रकार से ये जो है जो इनके एग से लार्वा, लार्वा प्यूपा, प्यूपा एडल्ट में जो कन्वर्ट होने की जो है वो टाइमिंग होती है वो, वो घट या बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से टेम्परेचर का असर जो है वो को इसमें इंसेक्ट के ऊपर वो है वो पड़ता है। इसके बाद होता है प्रौढ़ या एडल्ट। एडल्ट जो होते हैं वो हल्के भूरे रंग के होते हैं, जैसा मैं आपको दिखाया हूँ। ये देखिए इस चित्र में आपको दिख रहा होगा कि ये हल्का जो है वो भूरे कलर के आपको जो है वो दिखाई दे रहे हैं। ये जो है हल्का पारदर्शी विंग्स हैं, ऊपर के हैं। तो ये पूर्ण रूप से विकसित जो है वो एडल्ट होते हैं, जिसमें फुल्ली डेवलप होती है एंटीनी, विंग्स जो है पूर्ण रूप से डेवलप्ड होते हैं। शरीर जो है पूरा देखिए सेगमेंटेड में जो है वो विभाजित है। तो ये जो है इनके पूर्ण विकसित जो है वो आपके एडल्ट्स होते हैं। इनकी लंबाई जो होती है वो कितना होती है? तीस एम एम, यानी जो इनकी लंबाई होती है वो जो है तीस एम एम जो है वो होती है। इसके बाद जो है मादा कीट लगभग इक्कीस दिन तक अंडे देती है। यह, यह कीट गर्म वातावरण तथा अधिक आर्द्रता की दशाओं में अधिक सक्रिय रहता है। एक चीज़ और इम्पोर्टेंट वाली बात है कि जब जो है जब गर्म वातावरण होता है, जब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है और जब ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है तो इनकी एक्टिविटीज़ जो है वो बढ़ जाती है। जैसे इस समय जो है बहुत ज़्यादा जो है टेम्परेचर गर्म है और ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा है, तो इस समय इनकी कार्य करने की क्षमता जो होती है वो बहुत तीव्र हो जाती है। और जैसे जैसे जो है टेम्परेचर जो है वो कम होता जाता है, यानी ठंडी के दिनों में जो है इनकी जो बॉडी की एक्टिविटीज़ है वो भी कम होती जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से टेम्परेचर का असर इनके एक्टिविटीज़ पे जो है वो पड़ता है। उसके बाद ये देखिए, यह निचली भूमि यानी लो लैंड वाले धान पर इसका प्रकोप अधिक होता है। यानी जो लो लैंड एरिया है, जो मैदान निचली भूमि हो, मैदानी क्षेत्र है, वहाँ पर इनका प्रकोप जो है वो ज़्यादा होता है, ठीक है। क्यों होता है? वहाँ तमाम प्रकार के जो है, वहाँ का टेम्परेचर जो है वो अपलैंड से कम होता है और जो है वहाँ पर जो है तमाम प्रकार के जो है वो उनके निवास के लिए खरपतवार उपस्थित होते हैं, हुँ? तो वहाँ पर ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है, इसलिए वहाँ पर इनका प्रकोप जो है वो अधिक होता है। अब ये आप देखिए, एक आप जो है एक जो है चित्र देख रहे होंगे, जिसमें आप समझ सकते हैं। इस फोटो के माध्यम से मैं आपको समझाना चाहूँगा इनका जीवन चक्र, यानी इनका जीवन चक्र जो होता है कितने दिनों होता है, 24 से 40 दिन का होता है, ठीक है। ये इसके माध्यम से क्या है, आपको आसानी से जो है वो समझ जाएंगे, इसमें आपको समझने में आसानी रहेगी इस फोटो के माध्यम से। तो इनका लाइफ साइकिल जो होता है 24 टू 40 डेज होता है। और इनके जो है देखिए एडल्ट, इनके adults, adults live up to the 28 and eight the days. तो इनके जो एडल्ट्स होते हैं वो लगभग जो कार्यशील होते हैं वो 21 दिनों तक होते हैं और उसके बाद जो है मेटिंग जो है वो 10वें दिन से जो है वो स्टेज करते हैं। तो ये जो आप सबसे मैं शुरुआत में आपको दिखाऊंगा कि यहाँ से आप देखिए कि ये जो फिगर आपको दिख रहा है, जो एग मास दिख रहा है वो क्या है इनका एग मास, इसको क्या बोलते हैं, एग मास यानी अंडे, ठीक है। तो ये एक झुंड में अंडे देते हैं जो आप फिगर में देख रहे होंगे। तो इसमें क्या होते हैं, 100 to 200 eggs mass up to two thou-, two, two thousand hundred to to three days, ठीक है ना। तो इसमें जो, जो है, ए, ए, इसमें देखिए 100 से 200 एग एक मास में, यानी एक जो है झुंड में लगभग 100 से 200 जो है वो अंडे होते हैं और पूरी झुंड में जो है लगभग 2000 अंडे जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है ना। उसके बाद आप देख रहे होंगे कि ये जो है अंडे का जो है वो कन्वर्जन होता है। अंडे जो है वो, अ, इस तरीके से लास्ट में फूटने के पहले जो है वो इससे कन्वर्ट हो जाते हैं। देखिए अंडे जो है वो फूट करके इससे क्या निकल रही हैं, लार्वल निकल रही हैं, छोटी-छोटी जो है वो लार्वी निकल रही हैं। लार्वी के पश्चात जो है वो ये छोटी-छोटी जो लार्वी निकल रही हैं, लार्वी की जो है ये क्या कहेगी, फर्स्ट स्टेज कहलाएगी। फर्स्ट स्टेज होगी। उसके बाद फिर ये जो है जब फा-, 6 स्टार जो है वो सिक्स स्टार को जो है वो अचीव कर ले रही है तो ये लार्वी फुल्ली डेवलप्ड है। ये क्या है? फुल्ली डेवलप्ड जो है वो लार्वी है। जो लार्वल स्टेज होती है वो होती है चौदह से बाईस दिनों की। इसमें लार्वल स्टेज कितने दिन होती है? चौदह से बाईस दिनों की। ये फुल्ली डेवलप्ड इसकी जो है वो लार्वी होती है। उसके बाद जो है लार्वी जो है जब लगभग छः स्टार जो है वो कवर कर लेती है तो वो जो है प्यूपल स्टेज में कन्वर्ट हो जाती है। किसमें पहुंच जाती है? प्यूपल अवस्था में। तो ये इनके जो है लगभग <clears throat> ये देखिए प्यूपा है, इस कलर का जो है वो प्यूपा होता है, भूरे कलर का, और इस पे जो है एक प्रकार का जो है वो खोल चढ़ा होता है जिस पे ये कीट जो है अपने आप को बंद कर लेता है। फिर ये जो है प्यूपल स्टेज कितने दिन की होती है? सात से तेरह दिनों की। Army Worm की जो प्यूपल स्टेज होती है वो सात से तेरह दिनों की होती है। फिर उसके बाद प्यूपा जो है वो एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं, इक्कीस से दस दिनों में वो एडल्ट स्टेज में जो है वो कन्वर्ट हो जाते हैं। ये इनके एडल्ट्स हैं। तो ये जो है इनकी जो है वो लाइफ साइकिल है पूरी तरह से। इस तरह से ये जो है इनकी पूरी लाइफ साइकिल जो है वो होती है। तो इसको किस प्रकार से बोलते हैं? इसको हम कंप्लीट लाइफ साइकिल के नाम से जानते हैं। कंप्लीट लाइफ साइकिल यानी, ठीक है ना, तो इसको किस नाम से जानते हैं? कंप्लीट लाइफ साइकिल के नाम से जो है हम जानते हैं। तो समझ में आ गया होगा आपको। अगला पॉइंट है नियंत्रण। नियंत्रण में क्या करते हैं आप जो है hand collect egg mass and destroy, यानी जो इनके अंडे के झुंड होती हैं उसको हाथ से कलेक्ट करना चाहिए और उसको नष्ट कर देना चाहिए। तो ये एक प्रकार से जो है आपका फिजिकली रूप से आप कन्वर्ट कर सकते हैं। जब आप फील्ड का इंस्पेक्ट करते हैं तो उसमें आप देखते हैं कि इनके जो लीफ ब्लेड होते हैं उसमें अंडे का झुंड दिखाई देता है। तो उस अंडे को झुंड को जो है आप कलेक्ट करके उसको तोड़ करके और नष्ट कर देना चाहिए। इससे भी जो है एग मास नष्ट हो जाएंगे तो एक से लार्वी नहीं निकलेंगे, लार्वी से एडल्ट नहीं निकलेंगे, जिससे फसल को नुकसान से बचाया जा सकता है। उसके बाद जो है खेतों के आसपास खरपतवार तथा घास आदि नहीं उगने देना चाहिए। खेतों के आसपास बिल्कुल साफ़ सुथरा रखना चाहिए, मेड़ों को बिल्कुल साफ़ सुथरा रखना चाहिए, किसी प्रकार के खरपतवार को उगने नहीं देना चाहिए, जिससे ये उन पर जा उन पर जो है वो अपना जीवन यापन करते रहते हैं। और जब हम फसल उगाना शुरू करते हैं तो ये फसलों पे फसलों पे अपना प्रभाव दिखाना शुरू कर देते हैं। तो इसलिए जो है जितने भी वीड्स हैं, घास हैं, उसको नष्ट कर देना चाहिए। धान की प्रतिरोधी किस्मों को बोएं। धान की जो प्रतिरोधी किस्में हैं जैसे I R छत्तीस, माया, महामाया, महामाया, सुरक्षा, सुरक्षा, I H R, ठीक है ना, ये तमाम जो किस्में हैं इसको जो है वो धान की जो है वो बोना चाहिए, जिससे जो ये क्या है, ये सब क्या है, इसकी प्रतिरोधी किस्में हैं। इन प्रतिरोधी किस्मों का प्रकोप जो है वो प्रतिरोधी किस्मों पे Army Worm का जो है वो प्रकोप नहीं होना चाहिए, नहीं हो पाता, इसलिए इसको जो है उगाना चाहिए। अब खेत में जो है निम्न दवाओं का जो है छिड़काव करना चाहिए, जैसे जब प्रभावित फसल हो तो उस पर जो है कई ये दवाएं हैं जिसका जो है वो छिड़काव जो है वो करना चाहिए। मोनोक्रोटोफास जो है zero point zero five percent, methyl demeton zero point two five percent और पौधे रोपाई के समय जो है वो कार्बोफ्यूरान 15 से 20 केजी प्रति हेक्टेयर की दर से जो है देने से इस कीट से जो है प्रभाव से बचा जा सकता है। उसके बाद प्रभावित फसल में जो है परभक्षी कीट जो गेरिस ट्रिस्टन होता है उसको जो है छोड़ना चाहिए। तो ये एक प्रकार का जो है वो क्या है, प्रेडिएटर इंसेक्ट। तो इस प्रकार के जो है वो परभक्षी जो कीट होते हैं उसको छोड़ने से क्या होता है कि ये जो है Army Worm के जो है वो लार्वी को वो खा करके नष्ट कर देते हैं, जिससे नेचुरली कंट्रोल जो है वो हो जाता है। तो इस प्रकार से जो है इसका नियंत्रण जो है वो हम कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं इसके बारे में, इसको आप लोग जो है वो ध्यान से अच्छी तरीके से पढ़िए और किसी प्रकार की कोई समस्या होती है तो आप कमेंट्स के माध्यम से मुझसे जो है पूछ सकते हैं या मेरे पर्सनल नंबर पे जो है आप व्हाट्सएप के माध्यम से भी पूछ सकते हैं। तो ये जो है आप बिल्कुल अपनी नोट्स में अच्छी तरह से नोट कर लेंगे और किसी प्रकार का कोई समस्या होती है तो आप बिल्कुल हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। धन्यवाद। आज की क्लास में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम अगले टॉपिक के साथ जो है आपको फिर मिलेंगे। ठीक है, धन्यवाद।